विश्वास यानी ट्रस्ट बड़े कमाल का शब्द है और इसी शब्द से बनता है भरोसा, जो सबसे ज़्यादा इंसान को भगवान पे होता है। बस इसी भरोसे के सहारे दिमाग से शातिर कुछ मक्कार भ्रष्ट लोग रंग बिरंगे कपड़े पहनकर इंसान को भगवान तक पहुंचाने की शॉर्टकट वाली सीढ़ी बनकर भक्ति का धंधा चलाते हैं। बाबा में बाबा डीजे बॉबी गरीबों वाले बाबा वापस लौट आए हैं और इस बार वो अपने साथ एक ऐसी अतरंगी दुनिया की चाबी लाए हैं जिसमें रास्ता चाहे कोई भी हो, लेकिन उसकी मंजिल सिर्फ और सिर्फ एक शब्द है, सेक्स। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Diksha, welcome to filmi review of Aashram season 2। इस बार आपकी मुलाकात बाबा के एक नए नवेले रूप से होगी, जो एक तरफ तो नौजवानों के दिल पर राज करने वाले रॉकस्टार हैं जो स्टेज पे ऑडियंस के सामने गाने बजाने की महफिल में आग लगा रहे हैं, तो दूसरी तरफ राजनीति की दुनिया में बाबा जी राजा को उसकी गद्दी पर बिठाने वाले मास्टरमाइंड की शक्ल ओढ़ चुके हैं, जिसके सर पर बाबा का हाथ आ गया, समझ लीजिए 5 साल सरकार का रिमोट कंट्रोल उसकी जेब में। ये तो दिमाग की बात हुई, बाबा का दिल भी काफी नोटी और चंचल है, जो आज किसी एक पे तो कल किसी दूसरे पे छलांग मार के उसको सीधा अपने बिस्तर पे पहुंचाने के सपने सजाने लगता है। मासूम लड़कियां जो आस्था और भक्ति के भरोसे बाबा को अपना भगवान मानती हैं, वो धोखे के खेल में फंसकर बाबा की हवस और दरिंदगी का शिकार बन जाती हैं। एक तरफ सेक्स का पसंदीदा शौक जिसमें बाबा अंधे हो चुके हैं, तो दूसरी तरफ आश्रम में ड्रग्स का चोरी चुपके चलने वाला बिजनेस। इन सबसे पर्दा उठाने को सीजन 1 से बाबा के पीछे लगे कुछ चालाक दुश्मनों को आश्रम में एंट्री मारने का मौका मिलता है, लेकिन एक छोटी सी चूक और आश्रम से वापस बाहर निकलने के सारे सपने चकनाचूर हो जाएंगे। क्या लगता है भगवान का सहारा लेकर मासूमों का फायदा उठाने वाले बाबा निराला के काले कारनामों से कभी पर्दा उठेगा? बाबा का ये दिलफेक रवैया और लड़कियों का भरोसा जीतकर उनको बिस्तर पे ले जाके बर्बाद करने वाला अपराध इंसाफ होगा या फिर अंधविश्वास का जादू पूरी दुनिया को बाबा की भक्ति में अंधा कर देगा? सारे जवाब मिलेंगे MX Player पे। देखो, आश्रम बाकी वेब सीरीज से अलग इसलिए है क्योंकि इसमें कुछ भी मनगढ़ंत नहीं, बल्कि असल जिंदगी में होने वाले घिनौने कारनामों को फोकस में डालकर एक कहानी तैयार की गई है जिससे हम सब काफी रिलेट कर सकते हैं। सीजन 1 में सबसे बड़ी शिकायत यही थी कि बाबा बने बॉबी को ज्यादा देखने का मौका नहीं मिलता, लेकिन सीजन 2 पूरी तरह उनके इर्द गिर्द घूमता रहता है। बाबा की ईविल साइड, जिसके बारे में अभी तक हम सिर्फ अंदाजा लगा रहे थे, उसका एक एक काला किस्सा स्क्रीन पर भयानक तरीके से उतारा गया है। कुछ ऐसे क्राइम्स भी हैं जो आपकी सहनशीलता यानी पेशेंस को टेस्ट करते हैं और आप टीवी में घुस के बाबा से मुक्कालात करने का इरादा बनाते हैं। जरा सोच के देखिए, एक मामूली सा लड्डू किस तरीके से हजारों लाखों लोगों को कंट्रोल करने का हथियार बन सकता है। एक हिंदी बुक जो सड़क पे 10-15 रुपए में बिकती है, वो किसी की जान की दुश्मन बन जाती है। ये सारे अतरंगी कारनामे शो के राइटर के खुरापाती दिमाग का नतीजा है। ऐसी चालाक राइटिंग जो सही गलत के बीच चलने वाली जंग में आपके दिमाग को बांध कर रखती है। हाँ, लेकिन कुछ चीजें हैं जो आश्रम के चिकने सीधे रास्ते पे स्पीड ब्रेकर बन के शो की तेज रफ्तार से भागती हुई गाड़ी को रास्ते पे दाएं बाएं भटका देती है। अध्ययन सुमन जो शो में एक सिंगर बने हुए हैं, वो बार बार स्टेज पे चढ़ के एक ही गाने को दोहराते रहते हैं। एक बार दो बार ठीक है, लेकिन छह सात बार एक ही लाइन को दोहराना आपके कानों में दर्द पैदा कर सकता है। दूसरी रुकावट है जबरदस्ती घुसाए गए रिपीटेटिव सेक्स सीन्स, जो हर एपिसोड में लगभग 5-10 मिनट पूरी तरह बर्बाद कर देते हैं। और स्टेज पे जाके चीफ मिनिस्टर के साथ बाबा का गाना बजाना और ऑडियंस का उनके लिए तालियों की जगह मुंह से सीटी मार के शोर मचाना, ये सब आश्रम की दुनिया को इलॉजिकल बना देते हैं। Bobby Deol पिछले सीजन की तरह इस बार फिर से शो के सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, जिनसे आंखें हटाने की गलती आप गलती से नहीं कर पाएंगे। उनके अंदर छुपा हुआ शैतान दुनिया की नजरों में गलत जरूर है, लेकिन उनका जबरदस्त लुक और पावरफुल परफॉर्मेंस आपको उनकी तरफ खींचता चला जाता है। Tridha Choudhury जो आश्रम सीजन वन की एक्स फैक्टर साबित हुई थी, वो इस बार फिर से शो में ग्लैमर और ठंडी में गर्मी का एहसास कराने की जिम्मेदारी पूरी ईमानदारी से निभा रही हैं। अदिति सुधीर ने तो इस बार सबसे लंबी छलांग मारी है, जो पिछले सीजन के मुकाबले इस बार शो में सीधा बाबा के बराबर कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हुई हैं। तो यार कम शब्दों में बोलूँ तो aashram season 2 आश्रम वन के मुकाबले थोड़ा फीका नजर आता है। पूरे नौ एपिसोड्स खत्म करने के बाद भी असली कहानी सीजन थ्री के लिए टाल दी गई है, जिसकी वजह से आप ठगा हुआ महसूस करेंगे। हाँ, इस बार आश्रम में चलने वाली सही गलत की लड़ाई में पॉलिटिक्स और सेक्स का फ्यूजन शो को मजेदार जरूर बनाता है, लेकिन जरूरत से ज्यादा लंबे खींचे गए सिंगिंग परफॉर्मेंस और बाबा के बिस्तर के दर्शन शो के पैर पे कुल्हाड़ी मार देते हैं। मेरी तरफ से आश्रम चैप्टर टू को पांच में से तीन स्टार्स, एक स्टार छोटी छोटी डिटेल्स का इस्तेमाल करने वाली चालाक राइटिंग के लिए, एक स्टार डीजे बॉबी और सपोर्टिंग कास्ट में दर्शन कुमार और चंदन रॉय की दमदार परफॉर्मेंस के लिए, हाफ स्टार पॉलिटिक्स पावर और सेक्स जैसे टेढ़े मेढ़े कॉन्सेप्ट्स को एक ही कहानी में घुसाने के लिए और हाफ स्टार पर्दे के पीछे नेताजी और साधु बाबा की रियल लाइफ सेटिंग को एक्सपोज करने के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा बिना सर पैर के अध्ययन सुमन एंड टीम के सारे गामा पा वाली परफॉर्मेंस के लिए, हाफ स्टार काफी धीमे कमजोर स्क्रीन प्ले के लिए और हाफ स्टार च्युइंगम की तरह खींचे गए कुछ रिपीटेटिव सीन्स के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.